हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल learning station पे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है Vygotsky theory of social constructivism या Vygotsky theory of socio cultural development. तो शुरू करते हैं। तो जो ये Vygotsky theory of socio cultural development है, ये दी गई थी लीव सेम्योनोविच vygotsky के द्वारा। उन्हीं के सरनेम vygotsky के नाम पे इस थ्योरी का नाम पड़ा vygotsky थ्योरी। वो एक रशियन साइकोलॉजिस्ट थे और बहुत ही कम एज में उनका देहांत हो गया था। थर्टी एट की एज में उनका देहांत हो गया था। वो 1896 टू 1934 उनका लाइफ पीरियड था। आप इसके जनरल इंट्रोडक्शन में लिख सकते हो vygotsky के बारे में। उनके अनुसार जो सोशल इंटरेक्शन है has a significant significant role in the cognitive development, कि बच्चे की cognitive development में जो सोशल इंटरेक्शन है उसका एक महत्वपूर्ण रोल है, उसका एक महत्वपूर्ण योगदान है। उन्होंने फोकस किया था connection between the people and social interaction. उनका जो मेन फोकस था वो था कि कैसे बच्चा इंटरेक्ट करता है सोसाइटी से, अपने पेरेंट्स से, अपनी फैमिली से, अपने फ्रेंड्स से, और कैसे उसकी लर्निंग होती है। उन्होंने, उनका मेन फोकस था importance of culture and context in understanding what occurs in society, कि क्या हमारी संस्कृति की क्या महत्व है, बच्चा सोसाइटी के साथ कैसे इंटरेक्ट करता है, कैसे उस सोसाइटी को समझता है, कैसे उसमें नॉलेज आती है अपने सोशल इंटरेक्शन से। vygotsky की थ्योरी है जो उसका मेन फोकस था हमारी सोशल इंटरेक्शन पे। जो थ्योरीज है वो बेस्ड की करती है अजम्पशंस पे, तो ये इस थ्योरी की भी वेरियस अजम्पशंस है, जिसमें से हमारे पास फर्स्ट है knowledge is a product of human interaction, कि जो हमारा ज्ञान है, हमारी नॉलेज है, वो क्या है, वो प्रोडक्ट है हमारी ह्यूमन इंटरेक्शन का, कि कैसे हम इंटरेक्ट करते हैं अपने पीयर ग्रुप से, अपनी सोसाइटी से, अपने कल्चर से। उसके बाद है कि knowledge is a socially and culturally constructed by the environment. Environment आता है हमारा वातावरण, हमारी सोसाइटी जो हमारे आसपास का है, हमारे पड़ोसी है, हमारे घर वाले हैं, हमारी फैमिली है, हमारे नेबर्स है, रिलेटिव्स है। उसके बाद है learning is a social activity, कि जो हमारी लर्निंग है ये सोशल एक्टिविटी है, एक सामाजिक प्रक्रिया है, ये सोसाइटी में होती है। ऐसे नहीं है कि आइसोलेटेड फॉर्म में हमारी लर्निंग हो रही है कि हम किसी बंद कमरे में हैं, शुरू से बंद कमरे में और हमारी लर्निंग हो रही है, तो वो तो एक किस्म का डिसऑर्डर हो गया कि हम खुद को सोसाइटी से अलग करके रख रहे हैं, तो हमारी लर्निंग तो हो ही नहीं सकती, पॉसिबल ही नहीं है कि हमारी लर्निंग इतनी ज़्यादा इफेक्टिव हो। उसके बाद है कि language develops through social interaction. पियाजे बोलते थे कि जो हमारी लैंग्वेज है उससे हमारी जो हमारा थॉट है उससे हमारी लैंग्वेज की डेवलपमेंट होती है। परंतु vygotsky बोलते हैं कि लैंग्वेज से थॉट की डेवलपमेंट होती है। और ये थॉट की डेवलपमेंट किससे होती है? लैंग्वेज आती है हमें सोशल इंटरेक्शन से और फिर होती है थॉट की डेवलपमेंट हमें नॉलेज आती है। उसके बाद है कोलैबोरेटिव नेचर ऑफ लर्निंग। तो जो vygotsky है उन्होंने बोला कि ऐसे नहीं है कि लर्निंग एक ही तरीके से हो रही है, ये एक ही जगह से हो रही है, उसका कोलैबोरेटिव नेचर होता है, ये बहुत जगह से होती है। हम अपने पीयर ग्रुप से भी सीखते हैं, पेरेंट्स से भी सीखते हैं, सोसाइटी से सीखते हैं, नेबर सीखते हैं, टीचर से सीखते हैं, अपने पेरेंट्स से सीखते हैं। उसके बाद है main aspects of Vygotsky theory. तो जो vygotsky theory है इसके थ्री मेन एस्पेक्ट्स थे, जिसमें हमारे पास फर्स्ट था सोशल इंटरेक्शन, सेकंड था हमारे पास कल्चर और थर्ड था हमारे पास लैंग्वेज। ये जो तीनों एस्पेक्ट्स है ये आपस में इंटरलिंक्ड है। जो सोशल इंटरेक्शन है वो कल्चर भी उससे लिंक्ड है और उससे लैंग्वेज भी लिंक्ड है। बात करें सोशल इंटरेक्शन की, तो सोसाइटी में जितने भी हमारे पीयर ग्रुप हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, हमारी फैमिली है, हमारे नेबर्स हैं, हमारे टीचर्स हैं, उनके साथ जो हमारी इंटरेक्शन है, जो चाइल्ड की इंटरेक्शन है, उससे जो वो नॉलेज गेन करता है, उससे जो लर्निंग करता है। उसके बाद है हमारा कल्चर। कल्चर में आ जाता है हमारी वैल्यूज़, हमारे नॉर्म्स, हमारे एथिक्स, हमारे कस्टम्स, हमारी हिस्ट्री, जिससे क्या है हमारी लर्निंग होती है। उसके बाद है लैंग्वेज। तो लैंग्वेज क्या है, एक टूल है कम्युनिकेशन का, जिससे हम इंटरेक्ट करते हैं अपने पेरेंट्स से, अपनी फैमिली से, फ्रेंड्स से, और इससे क्या है हमारी थॉट डेवलपमेंट होती है। जब हम किसी से इंटरेक्ट करते हैं तभी हमें सीखने को मिलता है कि हाँ ये ऐसे हो सकता है, इससे हमें ये नॉलेज मिल रही है। उसके बाद है थीम्स ऑफ vygotsky theory. जो vygotsky theory है ये सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म का जो क्या है उसकी फाउंडेशन है। मीन्स जो कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरीज है वो बेस्ड करती है vygotsky पे, vygotsky की इस थ्योरी पे। जो ये vygotsky theory है ये मेन फोकस करती है इन तीन थीम्स पे, जिसमें हमारे पास फर्स्ट है सोशल इंटरेक्शन, थर्ड है M K O more knowledgeable other, second है मोर नॉलेजेबल अदर, थर्ड है हमारे पास Z P D zone of proximal development. जो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट है इसमें फर्दर टू पार्ट्स हैं, फर्स्ट है स्कैफोल्डिंग और सेकंड है रेसिप्रोकल टीचिंग। तो शुरू करते हैं सोशल इंटरेक्शन से। तो सोशल इंटरेक्शन क्या है कि जो हमारी नॉलेज की कंस्ट्रक्शन है, vygotsky कहते हैं कि हमारी नॉलेज कंस्ट्रक्शन होती है जब क्या है लर्नर इंटरेक्ट करता है सोसाइटी के साथ, मीन्स अपने पीयर ग्रुप से, अपने पेरेंट्स से, फैमिली से, टीचर से। जब हमारी सोसाइटी से इंटरेक्ट करता है तो जो उसकी लर्निंग होती है तब वो नॉलेज कंस्ट्रक्ट करता है। तो वो है हमारी सोशल कंस्ट्रक्शन, सोशल इंटरेक्शन कि कैसे हम सोशल इंटरेक्शन से सीखते हैं, हमारे में कैसे नॉलेज गेन होती है, कैसे हम नॉलेज की कंस्ट्रक्शन करते हैं। उसके बाद है M K O more knowledgeable other. नाम से पता चल रहा है कोई भी जिसके पास हमसे ज़्यादा नॉलेज हो, उनकी एबिलिटी लेवल क्या है हमसे हायर हो, वो चीज़ों को इजीली अंडरस्टैंड करता हो, उनके पास बेटर अंडरस्टैंडिंग हो, और प्रॉब्लम सॉल्व करने की उनके पास एबिलिटी ज़्यादा हो, वो इजीली कॉन्सेप्ट को क्या है एक्सप्लेन करते हो, उनके पास कॉन्सेप्ट की नॉलेज हमसे ज़्यादा हो। वो कोई फ्रेंड भी हो सकता है, कोई हमारा ब्रदर सिस्टर भी हो सकता है, कोई हमसे बड़ा भी हो सकता है, हमसे छोटा भी हो सकता है। इसमें एज कोई फैक्टर नहीं है और इनफैक्ट कोई टेक्नोलॉजी भी हो सकती है, जैसे कंप्यूटर भी हो सकता है, हमारा कैलकुलेटर भी हो सकता है, हमारा मोबाइल फ़ोन भी हो सकता है। जैसे हमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं आ रहा है तो हम यूट्यूब का सहारा लेते हैं, तो वो हो गया मोर नॉलेजेबल अदर, जिससे क्या है, जिसके पास हमसे ज़्यादा नॉलेज है और हम उससे क्या है अपनी नॉलेज का लर्निंग कर रहे हैं और नॉलेज का कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। उसके बाद है Z P D, zone of proximal development. जो एम के ओ है मोर नॉलेजेबल अदर और जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट, वो एक दूसरे का इंटीग्रल पार्ट है, इंटीग्रली रिलेटेड है, एक दूसरे से लिंक्ड है। कैसे? जो जेड पी डी है ये है difference between the child, what a child can achieve independently and what a child can achieve with guidance and encouragement, कि क्या बच्चा खुद से कर सकता है और क्या बच्चा किसी की गाइडेंस से कर सकता है, उसके बीच का जो गैप है वो है हमारा जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट। तो ये कैसे एम के ओ से रिलेटेड है? अभी जो ये गैप है इसको ओवरकम करने के लिए हमें किसी की गाइडेंस की ज़रूरत है। अगर हम कोई चीज़ खुद से नहीं कर पा रहे हैं तो हमें जो गाइडेंस दी जाएगी वो दी जाएगी मोर नॉलेजेबल अदर से, जिसके पास हमसे ज़्यादा नॉलेज हो। हमसे कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो हम उसी से गाइडेंस ले सकते हैं, उसी की हेल्प ले सकते हैं जो वो प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके, जिसके पास हमसे हायर एबिलिटी हो प्रॉब्लम सॉल्व करने की। तो vygotsky क्या बोलते हैं कि इस जोन में ऐसी नहीं है कि बच्चा सॉल्व करने लगा उससे नहीं हो रहा तो टीचर क्या है हेल्प कर रहा है उसकी, या मोर नॉलेजेबल अदर है उसकी हेल्प कर रहा है। बच्चे को प्रॉपर टाइम देना चाहिए कि वो डेवलप कर सके स्किल्स को, कि हाँ वो पूरा अपने एफर्ट्स लगा रहा है कि प्रॉब्लम सॉल्व करने को। अगर नहीं हो रही है तब क्या है टीचर क्या है उसको गाइड करेगा। इसकी एग्जांपल हम ले सकते हैं, जैसे हमें शुरुआत में हम नर्सरी या केजी में है तो हमें बोल दिया कि ये मैथ का सम है एडिशन का, इसके इसको सोल्व करो, तो हमें वो नहीं आ रहा है, हम कितनी भी कोशिश कर रहे हैं हमें नहीं आ रहा है कि हाँ कैसे करें हम। ऐसे हमें बोल दो काउंट करने को तो हम काउंटिंग कर रहे हैं, पर जब वो हमें बताते हैं कि ऐसे लाइंस लगा के कर लो तो बच्चा क्या है वो कॉन्सेप्ट डेवलप कर लेता है कि हाँ अगर मैं फोर प्लस फाइव करना है तो फोर लाइंस लगाई, उसके बाद फाइव लाइंस लगाई, उनको काउंट किया तो मेरे पास नाइन आ गया। तो ऐसे वो क्या है नॉलेज कंस्ट्रक्ट कर रहा है, वो उसे नहीं कर पा रहा था, परंतु अब जेड पी डी में वो जो डिफरेंस है वो ओवरकम कर दिया एम के ओ ने, मोर नॉलेजेबल अदर टीचर ने गाइडेंस से। तो हमने क्या किया, उसके बाद हमें नॉलेज कंस्ट्रक्शन होगी, हम क्या है सम करना खुद से करने लगे without lines, without any help. तो वो हो गया हमारा जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट। उसके बाद इसका फर्दर पार्ट है स्कैफोल्डिंग। तो स्कैफोल्डिंग जेड पी डी का ही पार्ट है कि जिसमें क्या है teacher give appropriate assistant to to the learner to complete a task. इसमें क्या है वही कि जो मोर नॉलेजेबल अदर है, जो हमारा टीचर है, वो जो हेल्प कर रहा है, वो खुद से हमें असिस्ट कर रहा है कि बच्चे से नहीं हो रहा है तो बच्चे को हेल्प करनी है, तो वो हो गया स्कैफोल्डिंग। इसमें क्या है, जो हमें हेल्प दी जाती है वो टेम्परेरी होती है, ऐसे नहीं है कि परमानेंट है। अभी जैसे मैथ का वो सम था, मैंने बताया कि एडिशन का सम है, तो ऐसे तो नहीं कि टीचर हमें हर वक्त बताता रहेगा कि ऐसे लाइंस लगाओ, वो तब तक है जब तक हमें कॉन्सेप्ट की डेवलपमेंट नहीं हो रही है। जैसे ही कॉन्सेप्ट की डेवलपमेंट हो जाती है, हमारा गोल हम रीच कर लेते हैं कि हमें सम करना आ गया है, तो उसके बाद क्या है, जो वो हेल्प है वो रिमूव्ड हो जाती है। जैसे साइकिल का एग्जाम्पल ले लो कि जैसे हमारे पेरेंट्स हमें सिखा रहे हैं, हमारा ब्रदर सिखा रहा है हमें साइकिल चलाना, तो पहले तो वो हेल्प कर रहा है, उसके बाद वो हेल्पिंग हैंड हट जाता है जब हम खुद से बैलेंस करना सीख जाते हैं साइकिल को और प्रॉपर चलाने लग जाते हैं। डायग्राम के माध्यम से समझते हैं Z P D and scaffolding. इसमें देखेंगे तो जो सबसे पहला ओवल है उसमें जो ग्रीन कलर का है उसमें है what I can learn on my own. उसके बाद आ जा-, आ जाता है what I can learn with help. तो जो ये what I can learn with help oval है जो ब्लू कलर का, ये है हमारा Z P D, zone of proximal development. जो हमारा what I can learn on my own, जो हमारा ग्रीन कलर का ओवल है इसमें, और जो हमारा जेड पी है, जो हमारा नेक्स्ट ओवल है उसका जो डिफरेंस है वो है हमारा Z P D, zone of proximal development. और लास्ट है हमारा बियॉन्ड द रीच, जो हमारा पिंक कलर का है कि जो हम कर ही नहीं सकते, ना हम खुद से कर सकते हैं, ना टीचर की हेल्प से कर सकते हैं या मोर नॉलेजेबल की हेल्प कर, कर सकते हैं, उस गोल तक हम रीच ही नहीं कर सकते। उसके बाद इसका सेकंड पार्ट है रेसिप्रोकल टीचिंग। तो रेसिप्रोकल टीचिंग जेड पी डी में ही है, जैसे स्कैफोल्डिंग में है कि टीचर असिस्ट करता है बच्चे को, गाइडेंस देता है या उसको गाइड करता है कि प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करना है। रेसिप्रोकल में ऐसे है कि इन्वायरमेंट ऐसा होना चाहिए कि बच्चा क्वेश्चन पुट कर सके, मीन्स ओपन डायलॉग इन्वायरमेंट होना चाहिए स्टूडेंट्स में, कि अगर उसे कुछ समझ नहीं आ रहा है तो वो टीचर से क्वेश्चन पुट करे। ऐसे नहीं है कि वो पैसिव लर्नर होना चाहिए, वो एक्टिव लर्नर होना चाहिए। पैसिव होते हैं जो मतलब टीचर का सुन रहे हैं, कुछ समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। अभी जो एक्टिव लर्नर होना चाहिए, अगर बच्चा एक्टिव लर्नर है तो वो टीचर से क्वेश्चन पुट करेगा, जो उससे नहीं हो रहा है वो टीचर से पूछ लेगा, तो वो हो जाएगा हमारा स्कैफोल्डिंग और इधर जेड पी डी जो हमारा जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट है। इसके बाद है हमारा educational implications of Vygotsky theory. तो जो Vygotsky suggest that children constructivism theory can be enriched and implied in education in the following manners. जो vygotsky ने बताया था कि जो कंस्ट्रक्टिविज्म थ्योरी है वो एजुकेशन में इस तरीके से इम्प्लीमेंट की जा सकती है या इस तरीके से इम्प्लीमेंट होती है। उन्होंने वेरियस टाइप्स बताए, जिसमें से हमारे पास फर्स्ट है learning should be child centred, second है social interaction are important, third focus should be on knowledge improvement, उसके बाद है development of learner must be fostered, उसके बाद है learner should be active, learning by discovery should be present, उसके बाद है challenging task must be included.
फर्स्ट है हमारे पास learning should be child centred, means जो हमारी लर्निंग है वो चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए। ऐसी नहीं है कि बच्चा पैसिव लर्नर होना चाहिए, बच्चा एक्टिव लर्निंग होना चाहिए, उसकी एक्टिव पार्टिसिपेशन होनी चाहिए। ऐसे नहीं कि टीचर आया और पढ़ा के चले गए, बच्चे की उसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। जो हमारी लर्निंग है ये बोथ वे प्रोसेस होती है, टीचर और जो लर्नर है दोनों इक्वली पार्टिसिपेट करते हैं। उसके बाद है सोशल इंटरेक्शन आर इम्पोर्टेंट, कि बच्चा अगर इंटरेक्ट करेगा अपने पीयर ग्रुप से, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम, हम टीचर समझाए तो हमें समझ नहीं आती है, परंतु अगर हमारा कोई फ्रेंड समझाए तो हमें ईजीली समझ आ जाती है। और जब हम किसी सोशल इंटरेक्शन के साथ सीखते हैं तो वो ईजीली और लंबे समय तक रहती है। उसके बाद है focus should be on knowledge improvement, कि जो टीचर का फोकस है वो नॉलेज इंप्रूवमेंट पे होना चाहिए। ऐसे नहीं कि बच्चे को रटाते जा रहे हैं, रोट मेमोरी पे नहीं, कि बच्चे में क्या है नॉलेज की इंप्रूवमेंट होनी चाहिए, उसमें नॉलेज कंस्ट्रक्शन होनी चाहिए। और जो वो नॉलेज कंस्ट्रक्शन वो किससे हो रही है, सोशल इंटरेक्शन से। उसके बाद है लर्नर शुड बी एक्टिव, ये वही आ गया कि learner should be child centred, तो वही आ गया कि लर्नर क्या है एक्टिव होना चाहिए। ऐसी नहीं है कि पैसिव लर्नर होना चाहिए कि वो पार्टिसिपेट ही नहीं कर रहा है या कोई क्वेश्चन ही नहीं पुट कर रहा है। उसके बाद है learning by discovery should be present, ये वो आ गया जैसे जेड पी डी में था कि children should be allowed to develop skills that they can use their own, means बच्चे को प्रॉपर टाइम देना चाहिए कि बच्चा क्या है खुद से डिस्कवर करे, खुद से स्किल डेवलप करे। अगर उससे नहीं हो रहा है तो मोर नॉलेजेबल अदर की हेल्प लेनी चाहिए या तो टीचर को गाइडेंस देनी चाहिए। उसके बाद है challenging task, task must be included, कि जो हमारा एजुकेशन है उसमें जो है चैलेंजिंग टास्क आने चाहिए, तभी तो बच्चा क्या है खुद से कोशिश करेगा कि ये प्रॉब्लम क्यों नहीं सॉल्व हो रही है। उसमें क्या है उसकी एबिलिटीज़, मेंटल एबिलिटीज़ क्या है, उसकी थिंकिंग पावर इंक्रीज होगी। उसके बाद है development of learner must be fostered, कि जो लर्नर की डेवलपमेंट है वो इंक्रीज होनी चाहिए। ऐसे नहीं है कि टीचर पढ़ा रहा है वो पढ़ रहा है उसमें कोई नॉलेज की कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही है, उसकी नॉलेज डेवलपमेंट, उसकी ऑलराउंड डेवलपमेंट होनी चाहिए। तो ये थी educational implications of Vygotsky theory. इसमें आप जेड पी डी भी लिख सकते हो, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, वो भी इम्प्लीकेशंस आ गया कि बच्चा नहीं कर पा रहा है तो टीचर हेल्प कर रहा है। स्कैफोल्डिंग भी लिख सकते हो, मोर नॉलेजेबल अदर भी लिख सकते हो, रेसिप्रोकल टीचिंग भी लिख सकते हो। जो हमने इसकी थीम्स पढ़ी वो इसकी एजुकेशन इम्प्लीकेशंस में भी लिख सकते हैं। तो आज हमने पढ़ा vygotsky थ्योरी के बारे में, उसके इंट्रोडक्शन, फिर उनकी एजम्पशंस, उनके तीन एस्पेक्ट्स के बारे में, उसके बाद उनकी थीम्स के बारे में, और लास्ट में हमने पढ़ा एजुकेशन इम्प्लीकेशंस के बारे में। ये मैंने आपको की पॉइंट्स दिए हैं, आपने पेपर में ऐसे नहीं बिल्कुल लिखना है, आपने इसको इलेबोरेट करके लिखना है, क्योंकि b.ed में क्या है जो प्रॉपर लेंथ होनी चाहिए क्वेश्चन की, अगर 16 मार्क्स के अकॉर्डिंग है तो क्राइटेरिया होता है कि इतनी शीट्स भरनी है, तो आपको उस अकॉर्डिंग लिखना है और लास्ट में कंक्लूजन ज़रूर देना है। कंक्लूजन में आप लिख सकते हो कि जो vygotsky की थ्योरी थी ये कंस्ट्रक्टिविज्म का मेन क्या बोलते हैं इस पे फाउंडेशन, मेन फाउंडेशन यही है कंस्ट्रक्टिविज्म की। बहुत सारी थ्योरीज इसी थ्योरीज पे बेस्ड है। इन्होंने क्या बताया, इसमें कोई स्टेजेस नहीं थी। इन्होंने बताया कि जो हमारी लैंग्वेज डेवलपमेंट है, मीन्स आपने इसका निचोड़ क्या है कंक्लूजन में दे देना है। तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thanks for watching.